भारत अश्टरिया के बिज तीन मैचों की वंडे सिरिज का पहला मुकाबला 22 सितंबर यानि आज मुहाली में खेला जाएगा वहीं दूसरा वंडे मैच 24 सितंबर को इंदोर में होगा इस मैच में अस्विन और सुन्दर को मौका मिला है उनके पास वर्ल्ड कप की टीम में जगब बनाने का सुनारा मौका भी है रोहिस अर्मया की कप्तानी में भारतिये टीम ने एसिया कप 2023 में दमदार प्रतसंग किया और किताब पर कबजा जमाया अब भारतिये टीम अपने ही घर में अस्टेरिया से टकर लेने के लिए त्यार है इस स्रीज के लिए भारतिये क्रिकेट कंट्रोल वोर्ड बी सी सी आई ने अपनी टीम का एलान कर दिया है इस टीम में एक बड़ा फेर बदल किया है वो फेर बदल किया है इस वीडियो में दिखाएंगे लेकिन उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जुरू किजेगा दोस्तो दरसल बी सी सी आई ने सिरिज के बाद होने वाले वर्ल्ड कप के लिए पहले ही अपने टीम का एलान कर दिया है इसमें स्मिनर रभी चंदर अस्वीन और वासी गटन सुंदर को जगा नहीं मिले थी मगर इस या कप के तुरान अक्छर पटेल के चोटिल होने के संदार मौका है अस्ट्रियाई सीरिज के लिए बिसी सी आई ने दो टीमों का एलान किया है शुरुवाति दो मैच में केल राहूल को कप्तान बनाया है जबकि रोही सार्मा बिराट कोली कुल्दी पियादों और हादिक बंडिया को अराम दिया गया है अक्छर को चोट एक से पहले स्ट्रियाई सीरिज में सारे एक्स्पेरिमेंट कर लेना चाहती है ताकि वर्ल्ड कॉप के लिए पर्फेक्ट टीम का एलान किया जा सके भारत में वर्ल्ड कॉप की सुरुवात 5 अक्टूबर से होने जा रही है जिसमें दो सब्सक्ता से भी कम समय बचा हुआ है लेकिन इसीया कप के दोरान ओल राउंडर अक्षर पटेल चोटिल हो गये थे उनकी जगा वासी गटन सुन्दर को रिफ्लेस्मेंट के तौर पर चुना गया है दोस्तो बता दो कि पहला वंडे मैच मोहाली में भारतिय समय उन्सार 18 बज़े से होगा दोस्तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट केजिएगा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब केजिएगा तब तक मिलते हैं नेस्ट वीडियो में